अन्नोन नमबर से कॉल आना बेहत आम बात है लेकिन अन्नोन नमबर से WhatsApp कॉल आना ये आम बात नहीं Recently इन दो शहर में कुछ ऐसे केसे सामने आए हैं जिनमें WhatsApp पर अन्नोन नमबर से वीडियो कॉल, वोईस कॉल आने के वज़े से कई सारे लोग मुसीवत ने पढ़ गए है कई बार हम सभी लोग हमारे नमबर पर अन्नोन नमबर से आरे कॉल को important समझ कर पिक कर लेते हैं अकसर ये नमबर्स रिस्की नहीं होते हैं पर यदि आप WhatsApp पर किसी अन्नोन नमबर के कॉल को पिक करते हैं तो ये आपके लिए रिस्की साबित हो सकता है क्योंकि रिसेंटली कई सारे ऐसे केसे सामने आएं हैं जिनमें अन्नोन नमबर से WhatsApp कॉल के थूँ कई सारे लोग फ्रॉड और कई सारे लोग हरास्मेंट का शिकार हुए ऐसे में हम सभी का ये जानना बेहत जरूरी है कि आखिर WhatsApp पर आने वाले इन अन्नोन नमबर कॉल से हम खुद को कैसे बचा सकते हैं और आखिर किस तरह हम इन फ्रॉड और हरास्मेंट से खुद को सुरक्षित रख सकते हैं इनी सभी सवालों पर बात होगी आज की वीडियो में और हम आपको बताएंगे पांच ऐसी चीज़ों के बारे में जिनकी मदद से अब WhatsApp पर होने वाले इन फ्रॉड से खुद को बचा सकते हैं पिछले कुछ समय में कई सारे लोगों को अन्नोन नमबर से WhatsApp पर वीडियो और Voice Calls आये हैं अक्सर इन वीडियो कॉल्स में या तो सामने कोई व्यक्ति नहीं होता है या फिर सामने किसी भी तरह का Obscene वीडियो या फिर Image दिख रहा होता है याद रखें कि जितनी भी देर आप इन अन्नोन नमबर की वीडियो कॉल्स पर टाइम स्वेंट करते हैं उतनी देर सामने वाला व्यक्ति आपको रिकॉर्ड करता है और कॉल कट करने के बाद आपको आपका ही वीडियो दिखाकर आपके साथ फ्रॉट करने की या फिर आपको हरास करने की कोशिश भी करता है और ऐसे में हमें अपनी और अपनी प्राइविसी की सेफटी के लिए कोचीजों का ध्यान रखना बेहत ज़रूरी हो जिसमें सबसे पहली है do not pick up the call यदि आपको WhatsApp पर किसी भी unknown number से call आता है तो आप immediately उसे cut कर दीजे उसके बाद अब अपने contacts में चेक कीजे कि क्या वो number किसी ऐसे व्यक्ति का तो नहीं है जिसे आप जानते हैं पर आपने save नहीं किया है पर अगर ऐसा नहीं होता है और वो number आपके लिए completely unknown होता है तो आप उसे immediately block कर दीजे तक कि future में भी वो वेक्ति आपको directly WhatsApp की through video call या voice call करके contact नहीं कर पाए दूसरी important चीज जिसका आपको ध्यान रखना होगा वो है cover your camera यदि आपको किसी भी unknown number से WhatsApp पर वीडियो call आता है तो सबसे पहले आप उसको receive ना करने पर यदि आपके लिए unknown numbers को receive करना important है या फिर आपके profession में इसकी requirement होती है तो ऐसे में आपको unknown number से call को receive करने से पहले सबसे पहले अपने phone के front और rear camera को अपने हाथ से किसी कपड़े से या फिर टेप से cover करने ताकि यदि वो call किसी भी fraud या harassment करने वाले व्यक्ति का होता है तो किसी भी तरह से आपको record ना कर पाए तीसरी चीज जिसका हम सभी को ध्यान रखना होगा वो यह है कि हम plus 91 country code वाले ही numbers को pick करें हर country का कोई अपना dialing code होता है जैसे कि इंडिया का है plus 91 तो ऐसे में भी आपको WhatsApp पर कोई ऐसा call आता है जिसका country code प्लस 91 नहीं है तो ऐसे में से pick करना आपके लिए बेहद इसकी साबित हो सकता है और इसलिए ऐसे calls को avoid करें चौति इंपॉर्टन चीज कि आप अपने DP और status की visibility view for all और ना करें कई सारी लोग अपने WhatsApp DP और status की visibility view for all कर देते हैं जिससे ऐसे कई लोग जिने शायद वो जानते भी नहीं है वो लोग भी उनकी DP और status को देख पाते हैं हमारा ये समझना जरूरी है कि हम अकसर हमारे status पर हमारी life से जुड़ी काफी सारी personal details को और information को share करते हैं और ऐसे में कोई भी वेक्ती हमारे pictures और इन personal details का पाइदा उठा सकता है और इसलिए जिन contacts को आपने अपने phone में save किया है जिने आप जानते हैं सिर्फ उनके लिए ही आप अपने DP visible रखें पांचवी important चीज कि आप किसी भी unknown number को आपको किसी भी WhatsApp group में add करने की permission ना दे अकसर हम जैसे ही किसी भी WhatsApp group में add होते हैं तो उस group से लोग हमारे number लेकर हमें कई सारे अलग-अलग WhatsApp group में add करने लगते हैं जो कि हमारे लिए काफे खराब चीज होती है यूकि ऐसे में कई सारे ऐसे लोग जो आपको नहीं जानते हैं जिने आप नहीं जानते हैं उनके साथ आपका contact share हो जाता है और इसलिए ये बेहत जरूरी होगा कि आप अपनी privacy settings में changes करके किसी भी unknown number द्वारा आपको किसी भी तरह की group में add करने की permission को बंद कर दे ये हैं कुछ छोटी छोटी चीज़े जिनका ध्यान रखके आप खुद की safety को ensure कर सकते हैं WhatsApp की तरह ही आजकल कई सारे messaging apps आ चुके हैं और जरूरी है कि ऐसे सभी apps भी frauds और harassment से खुद को बचाने के लिए आप इन सभी apps का समाल काफी responsibility करें आप देख रहते हमारा special segment news talk powered by Rasoma Laboratories is a trusted brand in pharmaceutical products producing high-quality and life-saving products that customers and patients can easily depend on so if you're looking for high-quality pharmaceutical products that you can easily rely on then choose Rasoma Laboratories without a second thought for further details you can visit www.rasoma.in or can simply call it 255-1210 करेंश रहते हैं